तो अब तीनों राज्यों का मैं आप सभी से आकलन चाहूंगा और उल्टा फेरा घुमाता हूं, आप इसे ही इस सवाल की शुरुआत करता हूं।
जी
महाराष्ट्र में ये देखिए 130 का जो आंकड़ा था, अट्ठानवे सीटें NDA के पास गई।
जी,
महाराष्ट्र में 48 में से 41। इस बार की स्थिति क्या लगती है NDA और INDIA की?
यदि तीनों राज्यों में बात करें, महाराष्ट्र से शुरू करते हैं।
महाराष्ट्र से शुरू करते हैं तो
महाराष्ट्र में NDA की सीटें कम होंगी, भारतीय जनता पार्टी की कम नहीं होंगी।
कम होंगी, कितनी कम हो जाएंगी?
मुझे लगता है कि पाँच सात पाँच सीटें कम से कम हो सकती हैं कम।
पांच सात सीटें आप कम कह रहे हैं, मतलब 35 तक आ सकता है आंकड़ा।
हाँ, पैंतीस तक आ सकता है। और बिहार में भी पाँच सीटें मुझे लगता है कि कम हो।
नहीं, एक ही राज्य को रखते हैं, हमारा व्यूअर नहीं तो कंफ्यूज होता है।
अच्छा ठीक ठीक है।
महाराष्ट्र में आपकी, आपका आकलन क्या है दिबांग?
महाराष्ट्र में बिल्कुल मुझे लगता है कि सीटें कम होंगी और अगर ठीक से बटे टिकट तो मेरे ख्याल से सात से दस सीटें तक कम हो सकती हैं।
कितनी? 10 सीटों तक भी कम हो सकती है, मतलब 30-32 पर भी आ सकता है NDA का आंकड़ा।
जी, अगर ये ठीक से बातचीत हो। जी।
महाराष्ट्र?
देखिए, सब कुछ इस बात पर निर्भर करता है कि उद्धव ठाकरे की शिवसेना के आधार में क्या साख है।
हम्म
अगर वो उद्धव ठाकरे ने अपनी साख को बनाए रखा, जैसी जब वो मुख्यमंत्री थे तो उनकी बहुत अच्छी साख हुआ करती थी, मुख्य प्रशासक के तौर पे उनकी साख थी, वो अच्छे राजनीतिक रणनीतिकार नहीं साबित हुए, उनकी नाक के नीचे से विद्रोह हो गया, पार्टी टूट तोड़ दी गई।
हम्म हम्म
लेकिन अगर अगर उन्होंने अपनी पुरानी साख को बनाए रखा है अभी तक, तो फिर NDA को आ, महाराष्ट्र में काफ़ी नुकसान होगा।
तो कितना? काफी का मतलब
दस बारह सीटें कम हो जाएंगी उसकी, दस बारह सीटें कम हो जाएंगी।
10-12, आप भी 30 के करीब का आंकड़ा।
जी जी जी।
संदीप, आपका आकलन?
देखिए, मैं स्पष्ट तौर पे कह दूं कि शिवसेना पांच से सात सीटें, शरद पवार की पार्टी दो सीटें और कांग्रेस तीन सीटें जीत सकती। इससे ज्यादा की संभावना कांग्रेस की नहीं। सबसे कमजोर कड़ी इस समय यदि कोई है तो कांग्रेस है। यदि कांग्रेस कमजोर पड़ गई तो निश्चित मुश्किल तौर पे दस बारह।
तो कुल मिलाकर 10-12 सीटें आ सकती हैं, तो बमुश्किल 5 का नुकसान होगा NDA को। विनोद?
देखिए, मेरा ये मानना है कि जो वहां शिवसेना है उसका प्रदर्शन will be directly proportional to Shinde साहब को कितनी इज्जत या कितना शेयर मिलता है सीट शेयरिंग में, रूलिंग अलायंस में।
हम्म हम्म
आप इस बात को समझिए, शिवसेना की आज के दिन काफी हद तक वैसी स्थिति है जैसे कि सोवियत यूनियन के टूटने के बाद रूस की है।
हम्म
वो चाहती है कि वो वही वर्चस्व पे आ जाए।
हम्म
सेना के दोनों घटक दल ये चाहते हैं कि उनका वही वर्चस्व हो जाए जो एक समय में था महाराष्ट्र में।
आज की तारीख में आप कितना आकलन कर रहे हैं? थोड़ा सा क्रिस्प अगर जवाब दें प्लीज।
मैं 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 देखिए, मेरा ये मानना है, I, I will go by the ten to twelve figure कि जो टेन, दस, दस से बारह सीटें आंकड़ा आ सकता है।
10 से 10 से 12 का कम हो सकती हैं, तो 30 से 32 चार हमारे मेहमान कह रहे हैं, एक मेहमान का कहना है कि, बल्कि दो मेहमानों का कहना है कि 5 सीटों तक का नुकसान, तीन कह रहे हैं 10 से 12 का।
पश्चिम बंगाल, छोटा छोटा जवाब चाहूंगा, अब हमारे पास तीन मिनट बचे।
पश्चिम बंगाल में पश्चिम बंगाल में NDA गठबंधन तो है ही नहीं, वहां पर केवल bjp है।
जी, अब bjp टीएमसी
bjp का यदि नुकसान हुआ तो दो से ज़्यादा सीटों का नहीं हो सकता, लेकिन दो सीटें बढ़ भी सकती हैं मुझे लगता है।
प्लस माइनस टू।
इसमें एक चीज़ और जोड़ दूं कि आप वहाँ पर NDA INDIA गठबंधन की बात करें, आप ये फेस सेविंग मत कहिए कि वो मुस्लिम वोटों के इसके लिए उसके लिए, जब बहरामपुर सीट या दो सीटें भी नहीं छोड़ सकती टीएमसी तो इंडिया गठबंधन नहीं।
हाँ तो कोई इंडिया है नहीं, मैं तो वो कह रहा हूं। दिबांग,
मुझे भी लगता है कि वहाँ जो टीएमसी है उसकी सीटें उतनी कम नहीं होगी। मुझे लगता है कि bjp की कुछ सीटें, एक दो सीटें कम हो सकती हैं। कांग्रेस का सुपड़ा साफ हो सकता है।
देखिए, सब इन तीनों प्रांतों में सबसे बड़ी टक्कर पश्चिम बंगाल में होगी, bjp के खिलाफ जबरदस्त चुनाव होगा, मेरे ख्याल अभूतपूर्व दृष्टि का चुनाव होगा वहां पर।
हम्म
और उसके अंदर भारतीय जनता पार्टी की जो पहले अट्ठारह सीटें थीं, मेरा मानना है कि तेरह या चौदह सीटें रह जाएंगी।
तेरह या चौदह, आप तीन से चार का नुकसान कह रहे हैं। संदीप,
मुझे लगता है कि बंगाल में फिर से bjp बढ़ेगी दो सीटें, लेकिन एक सूचना और छोटी सी जोड़ना चाहता हूं, जो कल मैं दिल्ली में था, कुछ कांग्रेसी बड़े नेताओं से बात हुई कि केरल में कांग्रेस को नुकसान हो रहा सात से आठ सीटों का, तो कांग्रेस को यह भी समझना होगा कि कहां से भरपाई।
केरल पर भी आएंगे, आज तो हम इन तीन राज्यों पर ही रहते हैं। पश्चिम बंगाल में आपका आकलन विनोद?
भाई पश्चिम बंगाल में मैं समझता हूं कि ममता बनर्जी जो है वो अपनी जमीन रखेगी ब्रॉडली।
हम्म
कितनी सीटें कम होंगी ज्यादा होंगी ये कहने के लिए आज मैं सक्षम नहीं हूं, क्योंकि वहां इलेक्शन बहुत कॉम्प्लिकेटेड है आज के दिन। देखना यह है कि सीपीएम और कांग्रेस का अलग से लड़ना और टीएमसी का अलग से लड़ना और bjp का अलग से लड़ना, ये किस गणित की तरफ ले जाता है।
हम्म
आप इस बात को समझिए कि मैंने जैसे शुरू में कहा कि जो ऑपोजिशन स्पेस, जो एंटी टीएमसी स्पेस है, वे ह्यूजली फ्रेगमेंटेड है आज के दिन,
हम्म हम्म
और उसमें चॉइसेस है वोटर के पास कि किसको देना है ममता जी के खिलाफ, तो वो कोई अच्छी स्थिति नहीं है विपक्ष के लिए।
हम्म तो वो समीकरण वहां का इतना कॉम्प्लिकेटेड है, टू क्लोज टू कॉल हम इसे कह सकते हैं। ज्यादातर लोग दो सीटों तक का नुकसान bjp को हो सकता है या फायदा भी हो सकता है, इस ओर इशारा कर रहे हैं। वही यथास्थिति ही बरकरार रहेगी। क्या आप बिहार की बात, विजय,
बिहार में bjp की सीट कम नहीं होगी, किसी NDA की सीट कम होगी।
NDA की बात कर रहा हूं मैं, कितनी कम? उनतालीस थी चालीस में से,
वहां पर भी मुझे पाँच छः सीटों का लगता है, क्योंकि तेजस्वी को मैं एक मजबूत कड़ी के तौर पे वहां देख रहा हूं। तेजस्वी जितनी जेडीयू की सीटें कम कर सकते हैं या एलजेपी को भी मिलाकर कर पांच सीटें, पांच सीटें, पांच।
पांच छह, तो पांच मान लेते हैं। दिबांग,
मुझे लगता है कि तेजस्वी वहाँ पर एक बहुत बड़ी ताकत के रूप में उभर रहे हैं और जो मीडिया है उसने अभी तक उनको उस तरीके से नहीं पकड़ा है जिस तरह से उन्होंने अपना भाषण दिया विधानसभा में, उसके बाद जो उनकी रैली हुई और रैली का जनविश्वास यात्रा पर जिस तरह से तेजस्वी को सपोर्ट आया, गांधी मैदान में जिस तरह से रैली हुई, जिस तरह से लोग वहाँ एक नई ऊर्जा का संचार वहाँ दिखाई देता है।
हम्म हम्म जनविश्वास यात्रा, हाँ, और गांधी मैदान में रैली, हाँ,
मुझे लगता है कि मुझे लगता है कि छः से दस सीटों का नुकसान NDA गठबंधन को हो सकता है।
अब आंकड़ा, आपका आंकड़ा कितना है? दस सीटों तक का भी नुकसान हो सकता है, तीस पर आ सकता है जी,
कल मैंने अपना आंकड़ा दिया था, पाँच छह सीटों का NDA को नुकसान होगा, भारतीय जनता पार्टी को नहीं हो सकता, नहीं होगा नुकसान, लेकिन बाकी हाँ NDA को होगा।
पर NDA को नुकसान होगा। संदीप,
कि NDA को बिल्कुल नुकसान हो सकता है वहां पर, लेकिन कांग्रेस के जो अंदरूनी झगड़े उसके चलते कांग्रेस के जो एज था तेजस्वी के साथ जाने का, वो जरूर कहीं ना कहीं नुकसान में दिखता है। कल भी मेरी बिहार के कुछ नेताओं से बात हुई, कल वहां एक बड़ा खेला हुआ, एमएलसी की सीट राहुल गांधी जिसको देना चाह रहे थे वो उसको बजाय किसी और को दे दी गई, तो इतना बिहार में झगड़ा भी है।
विनोद, बिहार, बीस सेकंड में प्लीज।
देखिए, बिहार, बिहार में जो, जो अपनी छाप छोड़ी थी तेजस्वी ने, और मैं यहाँ दिबांग से एग्री करता हूं और अभय से भी, कि Tejashwi is the major factor. आज के दिन बिहार का सबसे बड़ा नेता तेजस्वी है।
हम्म, तो आंकड़ा क्या है?
हर पार्टी की तरफ देख लीजिए, सबको मिला के सबसे बड़ा नेता तेजस्वी है। और जिस तरह से उसने सरप्राइज किया था पिछले असेंबली इलेक्शन में, वो दोबारा कर सकता है सरप्राइज आपको।
हम्म,
वैसे बहुत से लोग मानते हैं कि वो, बहुत से लोग ये मानते हैं कि वो तो इलेक्शन जीत गया था, उसको तो हराया गया था तंत्र का इस्तेमाल करके।
कितना नुकसान हो सकता है NDA को? आंकड़ा दीजिए ना विनोद, आंकड़ा दीजिए ना, कितना
देखिए आंकड़ा, देखिए मैं थोड़ा कंजर्वेटिव हूं, आंकड़े नहीं देता हूं मैं, लेकिन मैं ये बता रहा हूं आपको कि पहले से इंप्रूवमेंट होगा एंटी bjp पार्टी।
इंप्रूवमेंट होगा। वो तो एक एक सीट थी NDA के पास, INDIA के पास, वो बढ़ सकती है। तो पूरा खाका खींचे 130 सीटों का, तो महाराष्ट्र में पांच से दस सीटों का नुकसान और पांच से दस का ही आंकड़ा आ रहा है बिहार के लिए। तो इसका मैं एवरेज भी लूं तो लगभग, हाँ मैं ये मान लेता हूं कि पंद्रह सीट नीचे जा सकती है bjp.
दस से पंद्रह। जी ठीक है।
तो अट्ठानवे का आंकड़ा NDA का इन 130 सीटों में तिरासी, चौरासी, पिचासी तक भी जा सकता है क्या? और संभावना अगर कहीं गुंजाइश है बढ़त की तो वो है पश्चिम बंगाल, दो तीन सीटें बढ़ा भी सकती है bjp. ये आज की स्थिति है, हम भविष्यवक्ता नहीं है, रोज राजनीति बदलती है, तो मौजूदा परिस्थिति में सूरत हाल का ये आकलन है। तो आज सीधा सवाल संडे स्पेशल में हम बात कर रहे थे बंगाल, बिहार और महाराष्ट्र की 130 सीटों में कौन भारी पड़ रहा है। अब हमारे दर्शक हैं मंगल सिंह आर्य, गौतम बुद्ध नगर, जहां से मैं ये कार्यक्रम भी कर रहा हूं, वहीं रहते हैं। देश में रोजगार के नाम पर गठबंधन कब होगा? अब ये देखिए, आम वोटर की राय भी आप सुनिए कि ये गठबंधन, सीट शेयरिंग, ये तो होता रहेगा, असल मुद्दों पर भी चर्चा होगी क्या? अहम बात कही है आपने मंगल बाबू। और महेंद्र नागर हैं, मुजफ्फरनगर वासी हैं, यूपी के हैं। कांग्रेस खुद ही आगे बढ़कर लीड ले, ऐसा नहीं हो पा रहा है। और यहां पर जानकारों का भी ये मानना था, लीड तो करना पड़ेगा ना, ये अपने आप ही कन्वेयर बेल्ट नहीं है, ये सत्ता का कन्वेयर बेल्ट नहीं है कि उनका सूटकेस आ गया अब मेरा भी आ जाएगा, ऐसे नहीं होने वाला है। ये बदल चुकी है राजनीति। आज इतना ही, नमस्कार।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।